डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मेरे चैनल पर आप सभी का पुनः स्वागत है। आज बात करते हैं राहु महाराज की, राहु देवता। पिछले वीडियो में मैंने शनि देवता के बारे में बताया, उनका उपाय बताया। आप राहु देवता के लिए वो उपाय भी कर सकते हैं, वो भी कारगर होगा, लेकिन आज स्पेसिफिकली राहु जी के लिए एक उपाय बता रहा हूँ। जैसे मैंने बताया था, ये भी शास्त्रोक्त है, शास्त्रों से ही आज के सारे उपाय, टोटके, लाल किताब वगैरह सब शास्त्रों से ही निकला है। तो शास्त्रोक्त ही एक आज मैं उपाय बताऊंगा। राहु महाराज या राहु देवता बहुत ही विचित्र ग्रह हैं, इनको समझना बहुत मुश्किल है। ज्योतिष में यदि कोई सबसे पावरफुल ग्रह है कलयुग में तो वो राहु है। इंसान को रातों रात स्टार बनाने वाला, रातों रात अमीर बनाने वाला कोई ग्रह है जो सडनली रातों रात, आपने देखा होगा, रातों रात कोई स्टार बन गया, रातों रात किसी की किस्मत चमक गई, रातों रात किसी को बहुत सारे पैसे मिल गए, रातों रात कोई मीडिया सेंसेशन बन गया, और कोई रातों रात ही लुट गया, रातों रात ही बर्बाद हो गया, रातों रात ही किसी की सोशल मीडिया पर धज्जियां उड़ गई। अचानक जो ऊपर से नीचे फेंकता है और जो नीचे से ऊपर ले जाता है, वो यदि कोई ग्रह है तो राहु है, राहु देवता है। कालसर्प योग से इनकी छवि बहुत खराब हुई हुई है। मैं ये नहीं कहता कि कालसर्प योग नहीं होता, पर कालसर्प योग के कुछ अच्छे परिणाम भी होते हैं, कुछ बुरे भी होते हैं। बात करेंगे उनके बारे में भी कभी आगे। लेकिन बहुत ही मायावी ग्रह है राहु देवता। यदि इनकी कृपा आप पर बन गई तो शायद इस दुनिया में कोई भौतिक सुख कोई ही होगा जो आपको ना मिले। सारी लग्जरीज आपको आराम से मिल जाएंगी यदि राहु देवता की आप पर कृपा हो जाए। तो आज देखते हैं उनके लिए क्या उपाय करना है। पहले श्लोक पढ़ लेते हैं। श्लोक है, नित्यम स्नानात् पूर्वम सुगंध तैलम विलिप्य निज नाभौ स्नायात पूर्वाभिमुखः पातज दोषस्य शांतयर्थम। इसका मतलब है कि रोज यानी कि नित्य नहाने से पहले अपनी नाभि में कोई सुगंधित तेल लगाएं और फिर पूर्वाभिमुख यानी कि ईस्ट की साइड मुंह कर कर नहाएं। ऐसा करने से राहु महाराज के कई दोष शांत होते हैं और उनकी कृपा भी आप पर भरपूर बनती है।
समझ लीजिए कि करना क्या है आपको। आप जैसे नहाते हैं रोज़ सुबह, नहाने से पहले आपको अपनी नाभि में कोई सुगंधित तैल लगाना है। सुगंधित तैल कोई भी हो सकता है। आ, सबसे अच्छा तो चंदन का तेल, वो चंदन से राहु जी खुश भी होते हैं। राहु जी की एक जब बात करते हैं सामग्री की, दान सामग्री की, तो उसमें चंदन भी आता है। तो चंदन का तेल आप लगाएंगे अपनी नाभि में तो उससे बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा आपको। तो नहाने से पहले रोज़ अपनी नाभि में चंदन का तेल लगाएं अच्छी तरह से। इसके बहुत हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं वैसे, खैर वो कभी बाद में बात करेंगे। तो नाभि में चंदन का तेल लगाएं, फिर नहाने जाएं। नहाते हुए आपको अपना मुख पूर्वाभिमुख करना है, यानी कि आपका जो फेस है वो ईस्ट साइड होना चाहिए। ईस्ट साइड फेस कर कर अपना पूरा स्नान करें और फिर बाहर आ जाएं। इस छोटे से उपाय से आप पर राहु देवता की कृपा बनेगी और यदि उनके कारण कुंडली में कोई दोष बन रहे हैं तो उससे भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल पे आपको सिर्फ ज्योतिष ही नहीं, अन्य कई सब्जेक्ट्स जैसे कि तंत्र मंत्र और आयुर्वेद पे भी बहुत वीडियोस मिलने वाली हैं। तो मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।